हम बताएंगे आप लोगों को कि मलाई से सर्डियों में घी आसानी से कैसे निकाले, पहले हम मलाई को मिसी के बड़े वाले जार में डालेंगे, मदाले गरं पानी, इसमें एमने गर्म पानी डाल दिया ہے, गरं पानी डालें से बहुत जल्दी मलाई से गी निकलाता है, देखिए कितनी जल्दी मलाई से मक्खन अलग हो चुका है अब हम इसको एक बड़े बड़तन में निकाल लेंगे आप इसको मिक्सी की बजाए हाँ से भी फैट सकते हैं लेकिन उसमें बहुत ज्यादा टाइम लगता है और घी इतने आराम से नहीं निकलता है मक्खन से हम पानी निकाल कर अलग कर लेंगे अब इसी तरीके से हम बची हुई मलाई का भी मक्खन निकाल लेते हैं अब इसको हम गैस पर रखके गरम कर लेंगे गैस को हमने मीडियम पर रखा है अब ये घी हमारा गरम होने लगा है ये पांच मिनट हो गए है अब हमारी मक्खन से घी निकलना सुरूर हो गया है अब ही हम इसको थोड़ी देर और गरम करेंगे हमारा गी मक्खन से निकल कर इतन गरम हो चुका है अब हम कैस बंद कर देंगे जब ये ठंड़ा हो जाएगा तो हम इसको किसी बर्तन में छलनी से चान कर निकाल लेंगे इसमें ये थोड़ा जो जाब दिख रहा है ये ठंड़ा होकर अपने आप खतम हो जाएगा इस तरीके से सर्दियों में घी बहुत जल्दी निकल आता है और बहुत आसानी से निकल जाता है अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और सस्क्राइब भी करें